एपिसोड की शुरुआत में दिखाते हैं कि फैंग अपने फादर को अपने एंसेस्टर और फैंग फैमिली के बारे में बता देता है। वो सब जानकर वो अपने एक सीक्रेट रूम में जाकर अपने एंसेस्टर के द्वारा छोड़ा गया रिलिक्स और एक स्क्रॉल को निकाल कर लाता है, जिसमें इंपेरियल सिटी लौट कर एंसेस्टर को रिकॉग्नाइज करने की बातें लिखा होता है। इंपेरियल सिटी के बारे में फैंग सेंट किंग माउंटेन के एंशिएंट नोट में सुना होता है, जो कि एम्परर और सुपरमेसी का सिटी हुआ करता था और उस वक्त में वहाँ पर जिसके पास पे ज़्यादा पावर हुआ करता था वही दुनिया को कंट्रोल करता था। लेकिन फैंग चेंग को अब ये शक होता है कि अब वो सिटी वहाँ पर बचा होगा या फिर नहीं होगा, और अपने एंसेस्टर को द्वारा छोड़ा गया जेड पेंडेंट को भी फैंग को दे देता है ताकि उसका यूज करके वो फैंग फैमिली को विश्वास दिला सके कि वो भी उनके ही फैमिली का डिसेंडेंट है। इसके बाद रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर वो फैमिली को द्वारा भेजे गए काफ़ी सारे असैसिन वहाँ पर आ जाता है और आकर छुप कर एक्शन लेने की तैयारी करने लगे होते हैं। लेकिन थर्टीन को उनका भनक लग जाती है और उसका उठने से फैंग भी जाग जाता है और उससे पता चल जाता है कि वो फैमिली अपना दाव चल दिया है, इसलिए वो उन असासिन को बाहर निकलने के लिए कहता है। अब जबकि फैंग को पता चल जाता है इसलिए वो सभी लोग असासिन बाहर निकल जाते हैं, जिसमें से पंद्रह डिवाइन रैंक का और दस एंसेस्टर का पीक लेवल पर होता है। वो सब कमोशन सुनकर वहाँ पर बाकी के लोग भी आकर हालात देखने लगे होते हैं। तभी असासिन फैंग हाउ को कंफर्म करने के बाद वो लोग अटैक करने के लिए आने लगे होते हैं, जहाँ पर फैंग थर्टीन को सबका काम तमाम करने के लिए कह देता है। उसका बात मानकर थर्टीन फाइट करना स्टार्ट कर देता है और सिर्फ कुछ ही सेकंड में सबका काम तमाम कर देता है और आखिरी बंदा बचा होता है जो कि काफ़ी मुश्किल से थर्टीन से उसका फैंग का हेल्प करने का कारण पूछता है, लेकिन कोई जवाब ना मिलने के बाद वो भी उस पर हमला करने चला जाता है और उसका रिजल्ट भी बाकियों की तरह होता है। वो देखकर सभी लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो गए होते हैं। तभी फैंग थर्टीन को वो फैमिली को सर्वनाश करने के लिए बोलता है। दूसरे तरफ से वो सब देखकर किंग अपने एंसेस्टर से पूछता है कि इससे हमारे किंगडम खतरे में तो नहीं पड़ जाएगा ना। एंसेस्टर कहते हैं कि तुम ज़्यादा चिंता मत करो, फैंग फैमिली जितना ताकतवर बनेगा उससे हमारे किंगडम का फायदा ही होगा। इसके तीन दिन बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर एम्परर को वो फैमिली को सेलेटर का बात पता चल गया होता है। वो जानकर एम्परर काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है क्योंकि वो फैमिली डायनेस्टी का पावर को टॉप टेन में आया करता था और उसके पास काफ़ी सारे डिवाइन और हज़ारों के तादाद में एंसेस्टर लेवल वाले थे। और हैरानी से पूछने पर पता चलता है कि कोई मिडिल एज पर्सन था जो कि अकेले पूरा फैमिली को ख़त्म कर दिया, जो जानकर वो और ज़्यादा हैरान हो जाता है और समझ जाता है कि अकेले ख़त्म कर दिया, इसका मतलब वो जरूर मार्शल किंग लेवल का होगा। तभी उसे सैलम किंगडम से एक न्यूज आता है और न्यूज पढ़ने पर उसे पता चल जाता है कि फैंग हाउ का गार्ड ही वो सब किया होता है। वो सब जानकर अब वो थोड़ा सा कम हैरान होता है क्योंकि उसे लग ही रहा था कि ऐसे ही कुछ हुआ होगा और उसके अगेंस्ट कोई भी एक्शन नहीं लेने के लिए बोलता है। जो जानकर उसका सैनिक काफ़ी ज़्यादा हैरानी से पूछता है लेकिन वो फैमिली तो टॉप टेन पावर में था ना, लेकिन फिर भी आप कोई भी एक्शन क्यों नहीं ले रहे हैं। एम्परर कहता है क्योंकि वो हेवनली फार्मासिस्ट है। अगले दिन में फैंग को दिखाते हैं जहां पर वो थर्टीन को अपने फादर का गार्ड बना देता है और वो लोग वापस सेंट किंग माउंटेन जाने लगे होते हैं। इसके तीन दिन बाद सेंट किंग माउंटेन को दिखाते हैं जहां पर उसका गर्लफ्रेंड प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, लेकिन उनका मन ही नहीं लग रहा होता है। तभी वहां पर फिर से वो गैंग आकर उसे परेशान करने लगे होते हैं, जिससे उनका दिमाग काफ़ी ज़्यादा खराब होने लगा होता है और तोंग चुंग उसे अपने कुत्तों के साथ वापस जाने के लिए कहने लगता है। लेकिन वो गैंग काफ़ी ज़्यादा एरोगेंट होकर कहता है कि तुम ज़्यादा चिंता मत करो, जब मेरा भाई फैंग को मारकर आएगा तब तुम्हारी बारी भी आ जाएगी।
जो सुनकर सभी लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं और कहने लगे होते हैं कि कहीं वो सच में तो नहीं मारा गया ना। उनकी बातें सुनकर ऊ गैंग और ज़्यादा एरोगेंट होने लगा होता है, लेकिन तभी उन्हें फैंग की आवाज़ सुनाई देती है, जिसे ज़िंदा देखकर ऊ गैंग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है और उसे उसके भाई की चिंता होने लगी होती है और नर्वस होते हुए पूछते कहीं तुमने मेरे भाई को मार तो नहीं दिया है ना। तभी फैंग उसके मुँह के करीब जाकर कहता है कि तुम काफ़ी कम सोच रहे हो, सिर्फ तुम्हारा भाई ही नहीं मारा गया है। वो सुनकर ऊ गैंग और ज़्यादा डरते हुए पूछता आखिर तुम्हारा मतलब क्या है। फैंग अपने गर्लफ्रेंड के साथ जाते हुए कहता है कि तुम्हें पता चल ही जाएगा। वो लोग जा ही रहे होते हैं कि तभी कोई आकर फैंग पर काफ़ी भयानक हमला कर देता है, जो देखकर सभी लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं और वो और कोई नहीं बल्कि ऊ गैंग का ग्रैंडपा होता है और वो यहाँ के एक एल्डर भी होता है, जिससे देखकर ऊ गैंग काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है। वहीं पर उस हमले से उसका काफ़ी ज़्यादा हालत ख़राब हो जाता है और उसके लोग जल्दी से उसे देखने जाने लगे होते हैं, जहाँ पर फैंग अपना हर्ब का यूज करके खुद को हील कर रहा होता है और वहाँ से भागने के बारे में सोचता है क्योंकि वो उसका मैच बिल्कुल भी नहीं होता है। वो सब देखकर मिस्टर चू को शक होने लगा होता है कि कहीं फैंग सच में उसे तो नहीं मार दिया है ना। तभी ऊली मिस्टर चू से कहता है क्या तुम मुझे अभी भी रोकना चाहते हो। जो सुनकर मिस्टर चू वहाँ का रूल और लो का यूज करके उसे सप्रेस करने की कोशिश करता है, लेकिन उसका कोई भी फायदा नहीं होता है क्योंकि वो बाकियों के साथ उसे भी मारने के लिए बोलकर आगे बढ़ने लगता है, इसलिए अब उसके पास फाइट करने के अलावा और कोई चारा नहीं होता है। दूसरी तरफ ऊली फैंग के दोस्तों पर हमला करने लगा होता है और वो हमला कर ही रहा होता है कि तभी एल्डर लू सोंग आकर ऊली पर हमला कर देते हैं। हमला करके उन सभी का कारण पूछता है, जिसका जवाब मिस्टर चू उसे कुछ कुछ बातें बता देते हैं और जब उसे पता चलता है कि ये सभी नाटक फैंग हाउस से रिलेटेड है तो वो और ज़्यादा हैरान हो जाता है और ऊली के कुछ कहने से पहले उसे फिर से पीट देता है, जिससे उसका हालत काफ़ी ज़्यादा खराब हो जाता है। वहीं पर एल्डर लू संग सेंट किंग माउंटेन में मौजूद सभी ऊ फैमिली के चिल्ड्रन को कंट्रोल करने के लिए कहता है। दूसरी तरफ चैंग और वाई फैंग को ढूँढने चले गए होते हैं, लेकिन वो वहाँ से गायब हो जाता है। तभी एल्डर लू आकर उनसे पूछता है कि ऊली मास्टर फैंग पर अटैक क्यों किए थे। उसके मुंह से फैंग को मास्टर सुनकर वो लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं और पूरा कहानी बता देते हैं। वो सब जानकर वो उस मामले से डील करने के लिए बोलता है। दूसरी तरफ माउंटेन का बाहर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर वो लोग वहाँ से बाहर जा रहे होते हैं क्योंकि माउंटेन में अभी भी वो फैमिली के लोग होते हैं। लेकिन तभी वहाँ पर लू सोंग आकर उससे बताता है कि वो लोग वो फैमिली वालों से डील कर लिए हैं और उसे वापस चलने के लिए कहता है। लेकिन फैंग कहता है कि सेंट किंग सच में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, लेकिन वो मेरा प्रैक्टिस करने के लिए ठीक नहीं है। ये बोलकर वो उनसे ई क्रिस्टल का पता के बारे में पूछता है। उसके बारे में सुनकर लू सोंग को जितना भी पता होता है और उसके पास जितना इन्फॉर्मेशन होता है वो सभी फैंग को दे देता है। फैंग वो सब लेकर उसे किहुआ फ्लावर के बारे में पूछ लेता है। उस फूल के बारे में सुनकर लू सोंग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है। उसका वैसे एक्सप्रेशन देखकर फैंग और ज़्यादा एक्साइटेड होकर पूछने लगा होता है। लू सोंग के पास उसके बारे में जितना भी इन्फॉर्मेशन होता है वो सब फैंग को देते हुए कहते हैं कि किहुआ फ्लावर सिर्फ लेजेंड में एग्जिस्ट करता है, इसलिए इससे ज़्यादा उम्मीद मत करना। फैंग थैंक्स बोलकर वो सभी इन्फॉर्मेशन पढ़ने लगा होता है, जिसमें लिखा होता है कि वो फुल forbidden area of life नाम की जगह पर पाया जाता है, जहाँ पर किसी भी लेवल का कल्टीवेटर उड़कर नहीं जा सकता है, सिर्फ चलकर ही जा सकता है।
लेकिन वहाँ पर जाने का सिर्फ एक ही रिजल्ट होता है और वो मौत होता है। एंशिएंट टाइम में सिर्फ एम्परर ही उस फूल को ले पाया था और उसके बाद से कोई भी उसे ले नहीं पाया है, इसलिए अब वो लेजेंड बन के रह गया है। फैंग वहाँ पर जाने का रास्ता को नोट करके उसे मैप को वापस कर देता है और लू सोंग को अपना लोटस मेडिकल किंग का एक सीड दे देता है, जिसका यूज करके वो अपने हिडन डिजीज को सप्रेस कर पाएगा। और जब फैंग वापस आएगा तब वो उसके हिडन डिजीज को पूरी तरह से खत्म कर देगा और अपनी दोनों गर्लफ्रेंड का ख्याल रखने के लिए बोलकर जाने लगता है, जिससे वो लोग रोना धोना स्टार्ट कर देते हैं। इसलिए फैंग कहता है कि दो साल के बाद मैं वापस आकर तुम लोगों से शादी कर लूंगा, इसलिए वो लोग दो साल और इंतजार करने के लिए मान जाते हैं और फैंग वहाँ से फॉरबिडन एरिया ऑफ लाइफ के एडवेंचर पर निकल जाता है। इसके बाद काफ़ी टाइम बाद का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर फैंग काफ़ी दूर आने के बाद उसे कोई भी ई क्रिस्टल नहीं मिला होता है और जब उसके पास खाना खत्म होने लगा होता है, इसलिए सामने मौजूद सुरबाया नाम के टाउन के एक छोटे से होटल में जाता है, लेकिन उस होटल में ज़्यादा खाना नहीं होता है, इसलिए जितना भी होता है वो उतना ही मांग लेता है। उतना डिलीशियस खाना को देखकर फैंग के मुंह से पानी आने लगी होती है, लेकिन उसका खाने से पहले ही उसका लिटिल बॉल आकर पूरा का पूरा चिकन ही खा जाता है, जो देखकर फैंग देखते ही रह जाता है और कुछ कर नहीं पाता है और होटल में और कुछ खाना नहीं बचता है, इसलिए फैंग को अपने रिंग में रखा हुआ बेस्ट का मीट को ही खाना पड़ता है। तभी वहाँ पर मिस्टर चेन की ग्रैंड डॉटर आ जाती है, जिससे देखकर वो उसे वापस अंदर जाने के लिए कहने लगता है, लेकिन तभी वहाँ पर फान फैमिली का यंग मास्टर आ जाता है और हमेशा की तरह आकर परेशानी खड़ा करने लगा होता है, क्योंकि उसका नज़र उसकी ग्रैंड डॉटर पर होती है, इसलिए वो जानबूझकर वहाँ पर प्रॉब्लम खड़ा करने लगा होता है। और जब वो सब सीसी यानी कि उसके ग्रैंड डॉटर से बर्दाश्त नहीं होता है तो वो बाहर आकर उनसे भागने के लिए कहती है। उसे देखकर वो बंदा उसे कंपनी देने के लिए कहने लगा होता है, जिससे उसका ग्रैंडफादर उसे बचाव करने की कोशिश करता है, लेकिन वो बंदा उससे और ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और उसे पीटने वाला होता है, लेकिन तभी फैंगी उस पर अटैक कर देता है, जिससे उसे चोट लग जाती है और वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और उस पर हमला करने चला जाता है, लेकिन फैंग उसे खाने पीने पर दे देता है, जिससे अब वो और ज़्यादा भड़क जाता है और अपने कुत्तों को हमला करने के लिए बोलता है। वो लोग फैंग पर हमला करने तो जाते हैं, लेकिन खुद ही पिट जाते हैं, जो देखकर यंग मास्टर फान की फटने लगी होती है और वो उससे पूछने लगा होता है कि आखिर तुम कौन हो और मेरे काम में टांग क्यों अड़ा रहे हो, और अपना फान फैमिली का यूज करके उसे सप्रेस करने का कोशिश करने लगा होता है। लेकिन फैंग कहता है कि मैं किसी फान फैमिली के बारे में नहीं सुना हूँ, ये बोलकर वो उन्हें डराकर वहाँ से भगा देता है। उस हेल्प के लिए वो लोग फैंग को उसका थैंक्स करते हैं। फैंग पूछते कि इस होटल में सिर्फ आप दोनों ही क्यों है। वो बताता है कि उसका बेटा दस साल से गायब है, इसलिए उन दोनों को एक दूसरे पर डिपेंड होना पड़ता है और सीसी काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है और कमजोर होने के कारण उसके जैसा लोग यहाँ पर आकर परेशानी खड़ा करते रहते हैं। वो सब जानकर फैंग फान फैमिली के बारे में पूछता है। वो बताते हैं कि वो एक बड़ा फैमिली है और उसका फैमिली का कुछ लोग यहाँ का फेमस सुराबाया सेक्ट में भी आते हैं और वो फैंग को चौकन्ना रहने के लिए कहता है क्योंकि वो उन्हें ऑफेंड कर दिया होता है। फैंग कहता है कि आप ज़्यादा चिंता मत, ये बोलकर वो उनका चोट को ठीक कर देता है। इसके बाद कल सुबह का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर फान बंदा अपने साथ काफ़ी सारे लोगों को लेकर आता है और फैंग को सबक सिखाने के लिए कहता है, लेकिन फैंग उन्हीं लोगों को आराम से हरा देता है, जो देखकर आसपास के लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं। वहीं पर ये देखकर फान का अंकल उसका हेल्प करने के लिए जाता है, जिसका कि लेवल अच्छा खासा होता है। उसे देखकर लोगों को उसके लिए दया आने लगी होती है, लेकिन वहीं पर फैंग उस पर अटैक करके उसे भी काफ़ी आसानी से हरा देता है, जो देखकर यंग मास्टर फान काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है और फैंग को अपनी तरफ आता देखकर उसके फटने लगी होती है और वो डर के मारे पैंट में पेशाब कर देता है, जिससे उसका काफ़ी ज़्यादा बेइज्जती हो गया होता है और सभी लोग अपना नाक बंद करने लगे होते हैं। वहीं पर फैंग ज़बरदस्ती उसे उसका घर लेकर जाने लगता है, जहाँ पर जाकर फैंग उनका पूरा फैमिली को ही खत्म कर देता है। इसके बाद कल का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कि उसको होटल में कोई आता है, जिससे देखकर मिस्टर चेन काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है और इसी के साथ यहीं पर इस एपिसोड की एंडिंग हो जाती है। अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक comment शेयर के साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलता हूँ कल अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a good day.